Hello everyone, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप सभी? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो अभी शाम का वक्त हो रहा है, चाय रख दिया बनने के लिए, पाँच बजने वाले हैं। साथ ही साथ अभी आप लोगों को तो बर्तन दिख रहे होंगे, तो ये सारे बर्तन भी मुझे खाली करने हैं, लगे हाथ। बाकी के जो लंच के बर्तन मतलब सब लोग खाना पीना खाते गए थे, तो मैं ना लगे हाथ मतलब धुलती भी गई थी, मगर भैया और जिज्जी नहीं आए थे, वो कहीं गए हुए थे ना। तो यहाँ पर आप लोग बहुत सारा चावल बच गया है, मतलब उनके हिस्से का खाना बच गया है। फ़िलहाल मैंने दाल तो फ्रिज में रख दी थी, चावल मैंने ऐसे छोड़ दिया था। और आज चावल मैंने कोई दूसरा बनाया था ना, एकदम टाइट सा हो गया था, ये खाने लायक मतलब है ही नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा टाइट है। तो देखती हूँ अगर खाने लायक होगा तो होगा, नहीं होगा तो फिर रात में ना कुत्तों की पाल्टी करानी पड़ेगी, तभी जाके चावल ख़त्म होगा, वेस्ट होगा। पर यह है कि फेंका नहीं जाएगा। तो यहाँ पास मैं यही हंस भी रही थी कि इतना सारा चावल वेस्ट हो जाएगा। और इसके बाद फटाफट से किचन क्लीन की और चाय रख, जैसे बता के रख ही दिया था। और आज ना मैंने ब्लॉग को बिल्कुल भी स्पीड में नहीं किया। कमेंट आता है कि ना आप थोड़ा सा स्पीड इसकी कम करके रखा करें, बढ़ाया मत करें। तो आज मेरी यही कोशिश थी कि मैं ना पूरे ब्लॉग में मैंने ज़्यादा स्पीड आज की ब्लॉग में बिल्कुल भी नहीं बढ़ाया है। नॉर्मल से थोड़ा बहुत कहीं कहीं टू एक्स थ्री एक्स मतलब ऐसे, ज़्यादा नहीं। क्योंकि मैंने भी देखा शायद आ, जितना मैं ब्लॉग एक दिन में डालती हूँ, मैं लोगों को उतना ब्लॉग ना दो दो दिन में डालते हुए देखा है। मैं कोशिश करती हूँ ना कि सारा एक दिन का जितना भी रूटीन होता हो, अधिकतर मैं शेयर कर पाऊँ, अधिकतर मैं आप लोगों तक भेज पाऊँ। तो स्पीड मैं इसलिए मतलब बढ़ा देती हूँ। अगर स्पीड नहीं बढ़ाएंगे तो मोस्टली थोड़ी बहुत ही मतलब जो daily routine हो जाएगा। चलिए इसके बाद मैंने कल आप लोगों के साथ एक रेसिपी शूट की थी, भेजा था बच्चों के लिए स्पेशली, तो वो मैंने यहाँ पास मैंने दिखाया था। सारी मतलब वेजेस मैंने कट कर ली है, खीरा और ये सारी चीज़ें हो गई, प्याज टमाटर और चाट मसाला, अमचूर पाउडर, मिर्च और धनिया की पत्ती सब काट के मैंने रख लिया। जो ये पोंगे आते हैं ना, इनको क्या बोलते हैं, चिप्स, तो इनको मैंने फ्राई करके दो हिस्सों में मैंने कट कर दिया। इसमें जो हमने फिलिंग रेडी करी थी ना, खट्टी मीठी नींबू वीबू डाल के ना, बहुत अच्छा बहुत टेस्टी बना था, मतलब बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आया था और स्पेशली ना बच्चों के लिए ही थे और अच्छा बना था, बड़ों को भी पसंद आया क्योंकि मैंने बड़ों को भी फिर दिया था टेस्ट करने के लिए चाय के साथ, तो सबको अच्छा लगा। इसके बाद सब्जी भाजी आई हुई है, सब्जी फ़िलहाल साइड में रखी है। उससे पहले जो मुझे बनाना है ना तो वो सब्जी मैं छाँट लेती हूँ यहाँ पास। तो पालक बनाना है तो पालक के पहले मतलब छाँट अच्छी थी, एकदम सॉफ्ट थी, तो ज़्यादा नहीं कटिंग मैंने किया क्योंकि सारी पालक बहुत अच्छी थी। तो थोड़ी थोड़ी जड़ जड़ जो पालक की होती है ना वो मैंने स, आ, मतलब कट कर दिया है, बाकी की पालक हमने अच्छे से रख ली। तो चलिए इधर पालक हमने छाँट लिया है, साथ ही साथ अब सारी सब्जी ना फटाफट से निकाल के और रख देती हूँ। सब्जी जैसे तक सभी सभी सब्जी ख़त्म थी फ़िलहाल मेरे घर में, क्योंकि ये थे नहीं तो सब्जी लाने वाला था नहीं कोई, और इतनी ज़्यादा सब्जी लग भी नहीं रही थी। अगर जेंट्स रहते हैं ना सब्ज़ी थोड़ा ज़्यादा ही लगती है, अगर नहीं है तो हम तो फिर कुछ भी कुछ भी जैसे कि आप लोग ब्लॉग में देखते हो कुछ भी बना लेते हैं। और बस सबसे पहले प्याज हो गई, आलू हो गई, ये सब्ज़ी मैं हर मतलब रख देती हूँ, एक एक अच्छे से मैं सेट कर देती हूँ ताकि इधर उधर फैली ना रहे। टमाटर जो धुलने वाली सब्ज़ी है उनको अलग कर दूँगी और जो फ़िलहाल नहीं धुलना है उनको अलग कर दूँगी। तो जो सब्ज़ी धुलना है सारी टोकरियों में मैंने रख दिया है। ये है चुकंदर, तो इसका भी ना जो पत्ते हैं वो मैं निकाल के फेंक दूँगी, कोई मतलब है नहीं, बस जिनके रूट है वो भर निकाल के मैं रख लेती हूँ। और इसके बाद सारी एक एक करके ना सब्ज़ी यहाँ पास बच्चे भी बैठे हुए थे पीछे साइड और बच्चे ही सूट कर रहे थे, थोड़ा सा फ़ोन भी बच्चों के सूट करने से हिलता है। इसके बाद जेठानी लोग जिस तरह की बाहर गई हुई थी, फिर आ गई हैं तो भी बैठी हुई जैसे देख सकते हैं थोड़ा सा सिर दिख रहा है। और इसी के साथ मैं सब्ज़ी भी बनाने लगी हूँ, पालक साल सॉरी चाय साय मैंने दे दी थी। और यहाँ पर सब्ज़ी एक साइड मैंने रख दिया बैगन भुनने के लिए, बैगन का भरता बनाना है, साथ में पालक की सब्ज़ी, दाल हमने रखना है इंडक्शन में। तो दाल चावल सब्ज़ी रोटी प्रॉपर पूरा खाना भरता हो जाएगा, ये सब बनाना है। मैंने खाना वाना मतलब कुछ दिखा नहीं पाई हूँ क्योंकि थोड़ा सा जल्दी जल्दी था बनाने में और तो इसलिए ज़्यादा कुछ दिखा नहीं पाई हूँ। मगर पालक की सब्ज़ी बैगन आप लोग देख सकते हैं कि भुनने के लिए रखी हूँ, मिक्स दाल बनने के लिए मैंने रख दिया, साथ ही साथ आटा भी मेरे ख्याल से लग गया या नहीं लगा, अभी फ़िलहाल मुझे याद भी नहीं है। और ये यहाँ पास कुछ सामान लेके आई थी, जेठानी कैंटीन गई थी तो घर के लिए मतलब कुछ कुछ लेके आई थी, तो यहाँ पास वो यहीं दिखाने लगी थी। और इंडक्शन भी लेके आए थे, तो ये चेक कर रहे थे कि चल रहा है कि नहीं चल रहा। तो अपना वाला ने इंडक्शन साइड में रख दिया, जो अभी ये घर के लिए गांव के लिए न्यू लेके आए हैं, तो उसको ना चेक कर रहे थे कि चल नहीं रहा, तो दाल हमने उसमें रख दिया था बनने के लिए। यहाँ पास ये कढ़ाई उढ़ाई लेके आई हैं ना, तो ये सब दिखा रही थी कि क्या क्या लेके आई हैं। तो कढ़ाई जो गैस वैस में रखने के लिए थी। इसके बाद खाना पीना हो चुका है और बर्तन आप लोग देख ही सकते हैं कि क्या कितने सारे हुए, क्योंकि अब प्रॉपर खाना जब बनता है ना तभी बर्तन भी बहुत सारे ही होते हैं। तो एकदम से मतलब आई किचन में खाना पीना खा, मतलब सब लोग खाना पीना खा लिए, हम लोग भी खा लिए हैं और ये लोग भी, बच्चे भी। तो अब मैं फटाफट से सारे बर्तन, पहले जो खाना पीना बच गया है उसको निकाल लेती हूँ, जो थोड़ा बहुत जो बच्चों के खाना पीना थाली में थोड़ा बहुत छूट जाता है ना, वो भी मैं अलग करके रख दूँगी, क्योंकि बाहर डाल दूँगी तो जो कुत्ते रहते हैं बाहर वो खा लेंगे। और बस बर्तन आप लोग देख सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा हो गए हैं। तो आपको सब इंसान थोड़ा सा ज़्यादा होते हैं तो बर्तन फिर हो ही जाते हैं। तो फटाफट से मैं यही काम करने वाली हूँ, जो रोटी सोटी बच गई हैं थोड़ी बहुत ना डिब्बे में कैसरोल में रख देती हूँ, बाकी बर्तन फटाफट से खा मतलब इकट्ठा करूँगी। और इसके बाद जो बर्तन है बड़े बड़े सारे वाले बर्तन ना इकट्ठा धो लूँगी और छोटे छोटे वाले बर्तन इकट्ठा है क्योंकि इतने सारे हैं तो एक साइड का प्लेटफार्म फ़िलहाल मैं क्लीन कर लूँगी, जिधर का इंडक्शन रखती हूँ ना सामने साइड का, और उधर बर, जो बड़े बड़े बर्तन हैं वो धुल के रखती जाऊँगी और छोटे छोटे वाले ना फिर लास्ट में, क्योंकि एक टोकरी में सारे बर्तन आने वाले हैं नहीं।
तो चलिए यहाँ पास ना बर्तन धुल चुके हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि बड़े बर्तन हमने सारे नीचे रख दिए हैं और कटोरियाँ, ग्लास, चम्मच और साथ में प्लेट्स, ये सारी ना टोकरी में रख दिए हैं। बड़े बर्तन सारे नीचे, क्योंकि एक टोकरी में जैसे बताया कि बनता नहीं। इसके बाद मैं फटाफट से गैस स्टोव, प्लेटफार्म पूरा ना क्लीन कर लेती हूँ। तो ये सब काम करते करते ना आपको रात के थोड़ा सा लेट हो ही जाते हैं, क्योंकि खाना पीना नौ बजे के बाद ही होता है, सब पर कोई सब लोग रहते हैं तो। और फिर बर्तन सर्तन धोते टाइम ग्यारह, साढ़े ग्यारह का टाइम आराम से हमारा हो ही जाता है, कितना भी करें कुछ। और यहाँ पास से पानी साथ सबके लिए रख रहे थे भर के, भैया के लिए उनके रूम में और सबके लिए मतलब बोतल में। और यहाँ पास मैं फटाफट से करती हूँ किचन साफ़। और इसके बाद इसके बाद फिर मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट मॉर्निंग सुबह सुबह। तो नेक्स्ट मॉर्निंग का टाइम हो चुका है यहाँ पास, तो सारे बर्तन वर्तन थे सारे मैंने लगा दिए हैं। चाय एक बार बन चुकी है, सुबह की चाय बन गई है, अब मुझे बनाना है ना ब्रेकफास्ट। तो यहाँ पास मैंने कुकर निकाल लिया, सबसे पहले आटा वाटा छान लेती हूँ। और टाइम बताऊँ तो करीब सात बजे का टाइम था, छः बजे के पहले पहले ही उठ गए थे हम सब, सभी लोग जग गए थे। पाँच, साढ़े पाँच बजे उठ गए थे, चाय साय पिए, फिर सब लोग बैठे रह गए। तो वो एक आध घंटे ना ऐसे ही टाइम निकल जाता है, फिर थोड़ा सा बाहर और घूमना। तो सात बजे का टाइम था, तो यहाँ पास मैं अब रखूँगी चाय, सॉरी खाना बनने के लिए। सबसे पहले आटा निकाल लेती हूँ, फिर इसके बाद सब्ज़ी भाजी जो भी बनाना है मुझे तो वो इकट्ठा कर लूँगी। तो ब्रेकफास्ट वाला काम ना सुबह सुबह, क्योंकि अगर भैया लोगों को कहीं जाना भी होगा ना तो कम से कम ब्रेकफास्ट अगर सुबह बन जाता है तो कोई कहीं घर से बाहर जाता है तो खाना पीना खा के जाता है। तो इसीलिए मैं यही कोशिश थी कि मैं जल्दी जल्दी ब्रेकफास्ट वाला काम निपटा दूँ, अगर जाएंगे तो टाइम से मतलब हाँ, खाना पीना खा के जाएंगे। तो चलिए आटा मैंने छान लिया है और बस जल्दी से सब्ज़ी भाजी जो भी है ना और बनाने के लिए इकट्ठा कर लेती हूँ। तो फ़िलहाल आटा वाला मैंने साइड में कर दिया परात को कि वो थोड़े टाइम के बाद आटा लगाऊँ, इस बार पहले सब्ज़ी भाजी निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पास मैंने आलू वालू सब निकाल के एक सब्ज़ी भाजी बनाया, खिलाया। फिर इसके बाद कोई भी ब्लॉग शूट नहीं हुआ, सीधे मिल रही हूँ आप लोगों से दोपहर के करीब डेढ़ बजे के आसपास का टाइम होगा। तो यहाँ पास मैं लगाने लगी हूँ दोपहर का लंच। तो लंच में भैया लोग अभी नहीं थे और ये लोग बाहर गए हुए हैं, इसके पापा थे बच्चों के और एक कोई गेस्ट आए थे जहाँ यहाँ अगल बगल जिनका घर बन रहा तो वो अपने घर देखने के लिए आए थे। तो उनको भी मतलब खाने के लिए दोपहर का बोल दिया गया था कि दोपहर के टाइम में कोई आए अच्छा भी नहीं लगता ना कि आप खाना खाओ कोई बैठा रहे, तो उनको भी बोल दिए थे खाना खाने के लिए। तो यहाँ पास दही मैं तैयार कर रही थी, जीरा भुना हुआ जीरा ख़त्म हो गया था तो थोड़ा सा ही फ़िलहाल मैंने उसको आ, पीस लिया है, बाकी का फिर देखूँगी ज़्यादा पीस के रख लूँगी, क्योंकि मैं पीस के ना इकट्ठा करके रख लेती हूँ थोड़ा सा ज़्यादा, तो डेली नहीं पीसना पड़ता, फ़िलहाल ख़त्म हो गया था। तो यहाँ पास मैंने सलाद कट कर दी, दही भी रेडी कर दिया है, अब फटाफट से लगा देती हूँ थाली।
और आज लाइट नहीं थी, थोड़े से देख सकते हैं वीडियो के में थोड़ा सा लाइट कम आ रही है। आज हमारे यहाँ सुबह से लाइट का मतलब कट गई थी, पता नहीं क्यों। तो और गर्मी इतनी ज़्यादा पड़ने लगी है कि फ़ैन मतलब फ़ैन तो एक चलता है, पर गर्मी अब ज़्यादा शुरू हो गई है। आज तो अजीब सा पूरा दिन सबका निकला है, लेजी लेजी टाइप से गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं। तो तो चलिए यहाँ पास फटाफट से लगा देते हैं खाना, क्योंकि ये लोग बैठ चुके हैं खाना खाने के लिए। मैंने गिलास विलास पानी वानी ना सब रख के आई हूँ। तो गरम गरम चावल और दाल, बस इतना ही है, ज़्यादा कुछ नहीं है। सलाद हो गया और दही हो गया जैसे कि, तो सिंपल सा खाना है। तो दोपहर में गर्मियाँ वैसे भी इतना ज़्यादा कोई खाता भी नहीं है, तो सिंपल सा खाना ही चाहिए सबको।
हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून। तो अभी दोपहर का वक्त है, ढाई बज गए हैं, तीन बजने वाले हैं अभी फ़िलहाल। मैं आप लोगों टाइम दिखा देती हूँ पहले। तो तीन बजने के लिए अभी दस मिनट बाकी है, खाना पीना हो चुका है और दोपहर का बस बर्तन सर्तन हमने धुल लिए हैं। खाना ज़्यादा नहीं था, बस एक कोई गेस्ट थे उनके लिए था और साथ में भैया और जिज्जी चली गई हैं, मतलब जेठ जेठानी दीदी के इधर, तो उधर ही खाना पीना उनका होगा, फ़िलहाल अभी आए नहीं हैं। तो चलिए अभी फ़िलहाल दोपहर का खाना पीना हो गया और ज़्यादा ना आज का ब्लॉग्स बिल्कुल भी नहीं सूट हो पाता, कोई आ जाता है ना तो मैं ना ब्लॉग बिल्कुल नहीं सूट कर पाती हूँ। बस ऐसा लगता है ना कि थोड़ा और बैठें और फिर थोड़ा बहुत काम भी बट जाता है, तो उसकी वजह से ना ज़्यादा कुछ वीडियो नहीं सूट हो पाई है। बस सिंपल सा कल से खाना ही खाने ही खाने का आप लोगों को नहीं आज वीडियो में मेरे देखने को मिला होगा। तो चलिए ज़्यादा बड़ी वीडियो तो नहीं बन पाएगी, जितनी भी बनी है मैं सोच रही हूँ उतना ही अपलोड कर दूँगी। तो बस कैसी लगी आप लोगों को मेरी आज की छोटी सी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं सोच रही थी इस वीडियो को ना ख़त्म भी कर दूँ और शाम से नेक्स्ट मतलब दूसरी वीडियो स्टार्ट कर लूँगी। तो देखती हूँ शाम को नई दूसरी वीडियो स्टार्ट होती है या नहीं होती है, या इसको यहीं पास मैं ख़त्म कर दूँगी, वो तो थोड़े टाइम के बाद भी पता चलेगा। तो चलिए इस ब्लॉग को यहीं पास ख़त्म करते हैं और आज की वीडियो अच्छी लगी हो आप लोगों को तो वीडियो को लाइक लाइक करिए कीजिएगा और साथ में सब्सक्राइब कीजिएगा।
सब्सक्राइब।
मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में।